आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
तो इस क्वेश्चन में हमें radii of curvature of spherical surface of double convex lens are given as 20 centimetre and 40 centimetre. तो एक ये double convex lens convex lens हमारा, ठीक है, इसका radii of curvature दिया 20 सेंटीमीटर पहली सरफेस का और ये 40 सेंटीमीटर दूसरी सरफेस का। यहाँ पे जैसे इस तरफ ऑब्जेक्ट रखा है तो है ना, ये हम प्लस साइड मान रहे हैं, ये माइनस साइड, ठीक है, तो ये है। और इसकी हमें focal length दी हुई है कितनी है, 20 सेंटीमीटर। तो इस तरफ इसका कहीं यहाँ पे फोकस होगा, है ना, जिससे ये रिफ्लेक्ट होगा। तो इसकी focal length हमें कितनी दी हुई है, 20 सेंटीमीटर, ठीक है, 20 सेंटीमीटर की हमें focal length दी हुई है। तो हमें पूछा कि what is the refractive index of the material of lens. तो हमें इसका क्या बताना है, हमें इसका refractive index बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लेंस फॉर्मूला लगाएंगे। हमारा लेंस फॉर्मूला क्या होता है कि one by F equals mu minus one, mu minus one, mu is here refractive index up into one by R one minus one by R R two, ठीक है। तो हम सारी वैल्यू साइन के साथ रखेंगे। तो पहले एक बार सारी चीज़ों के साइन देख लेते हैं। तो यहाँ से हमारा जो आर वन है, ये आर वन, आर वन का साइन क्या आ जाएगा हमारा माइनस ट्वेंटी, है ना। हमारा आर वन क्या आ गया माइनस ट्वेंटी, ठीक है। Are to क्या आ जाएगा हमारा, are to जैसे आर, are to का रेडियस यहाँ होगा तो are to हमारा कितना आ जाएगा प्लस फोर्टी, ठीक है। तो और फिर हमारी focal length कितनी आ जाएगी, एफ कितना आ जाएगा हमारा, एफ आ जाएगा माइनस ट्वेंटी, ठीक है, एफ हमारा माइनस ट्वेंटी आ गया। तो यहाँ से हम सारी वैल्यूज पुट करते हैं तो इस क्वेश्चन में तो ये क्या बन जाएगा, one by minus twenty is equal to mu minus one into one by R one, तो one by minus twenty minus of one by R two, R two कितना है वन बाई फोर्टी, है ना, minus of one by forty. तो ये कितना हो गया, ये इस माइनस से ये वाले सारे माइनस कट जाएंगे, है ना। तो यहाँ से हमारा क्या बन जाएगा, यहाँ से हमारा mu minus one, mu minus one की वैल्यू आ जाएगी हमारी two by three, two by three, देखो यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ से फिर हमारा म्यू क्या आ गया, mu is equal to two by three plus one that is five by three. तो हमारा जो refractive index की वैल्यू है वो फाइव बाई थ्री आ गई, ठीक है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।